हाई फ्रेंज, वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल टेखीबीज आज जिन टिवीज का मैं आपके लिए ओवर्व्यू लेकर आई हूँ वो हर किसी के लिए तो नहीं बने हैं लेकिन जो इन लग्जूरियस टिवीज को अफॉर्ट कर सकते हैं उनके लिए ये विजूल डिलाइट्स हैं ये हैं वीउ के मास्टरपीस टिवीज जो 85 और 98 इंचेस साइज में लॉंच हुए हैं खास करके 98 इंचेस वाला टिवी आपको घर बैठे ही सेनेमा हॉल वाला एक्स्पिरियंस देने में फुली कीपिबल है ये दोनो टिवीज वीउ मास्टरपीस सीरीज के ही अपर साइज वेरियंस हैं जिनने उन लोगों के लिए रिलीज किया गया है जो OTT प्लैटफॉर्म पे रिलीजड वेब सीरीज और मुवीज को घर के कमफर्ट में लेकिन सेनेमा हॉल वाले एंबियंस में इंजोई करना चाहते हैं इस समय आपको वीउ 98 इंचेज मास्टरपीस के अलावा कोई भी दूसरा इस साइस का या इससे बला टीवी अमजोन पे नहीं मिलेगा इन टीवीज को लॉँच करके वीउ ने हायर ब्रैंज की लग्जूरियस कैटेगरी के टीवी सेगमेट में एक अग्रेसिव इंट्री ली है हाला कि ऐसा नहीं है कि ये पहली बार है कि वीउ ने किसी हिउज स्क्रीन के टीवी को लॉँच किया हो इस बार वीउ ने अपने 98 इंचेस टीवी का प्राइस उससे काफी कम रखा है अगर आप इन साइजस का टीवी किसी और हायर ब्रैंड में खरीदेंगे तो वो वीउ के टीवी से काफी कोसली पड़ेगा इस 98 इंचेस टीवी को रिलीज करने का कमपनी का में इंटेंशन ये है कि अपर मिडल क्लास भी उस लक्षरी को अफ़र्ट कर सके जो अभी तक सिर्फ सेलेब्रिटीज और क्रीम सुसाइटी का ही प्रिरॉग्गेटिव रहा है ये सेम वीउ मास्टरपीस की ही तरह लोकल डिमिंग वाले टीवीज है जो अपने आप में ही एक कमप्लीट होम सेनेमा सेटप है इन टीवीज में 204 वाट्स का साउंड सिस्टम लगा आता है जिसमें 4 स्पीकर्स के साथ एक बिल्ट इन सब वूफर भी है ये टीवीज डॉल्बी एटमिस के साथ डॉल्बी ओडियो, डॉल्बी डिजिटल प्लस और MS-12 ओडियो को भी सपोर्ट करते हैं इसके अलावा इन टीवीज में 2-way Bluetooth दिया गया है जिससे आप अपने mobile phone में stored songs को इन टीवीज पे प्ले कर सकते हैं इतनी बड़ी screens को sufficient brightness देने के लिए कंपनी ने इन टीवीज में 1000 nits की peak brightness डाली है टीवी को ultra luxurious feel grant करने के लिए इसमें लगे QLED पैनल की housing को 3000 tensile aerospace grade aluminium metal से construct किया गया है ये वही material है जिससे 6061 T6 capacity के private jet को भी construct किया जाता है ये टीवीज Dolby Vision IQ, HLG, HDR10 और HDR10 Plus सभी को support करते हैं View Masterpiece 98 inches model की screen 100% anti-glare है जिससे आप इस टीवी को bright sunlit rooms में भी ड्रक सकते हैं टीवी के viewing angles बढ़िया है क्योंकि इन टीवीज में A plus grade 120 Hz IPS QLED पैनल दिया गया है motion blur को minimize करने के लिए टीवी में MEMC भी है Company claim करती है कि इन टीवीज में दिया गया smooth motion इन टीवीज के refresh rate को double कर देता है जिससे टीवी में 240 Hz तक का refresh rate मिल जाता है इन टीवीज में HDMI 2.1 दी गई है आप इन टीवीज पे 4K at 120 Hz तक की gaming कर सकते हैं और इसमें आपको ALLM, VRR और FreeSync features भी मिल जाते हैं इन टीवीज में आपको dual UI मिल जाती है टीवी inbuilt Vida operating system के साथ आता है लेकिन box में आपको Google Chromecast मिल जाता है जो इन टीवीज को Google TV में convert कर देता है इन टीवीज में आप सारे ही applications चला पाएंगे टीवी में quad code processor लगा आता है और इन में 3GB RAM के साथ 16GB का storage दिया गया है इन टीवीज में दूसरे picture modes के साथ साथ cinema mode और filmmaker mode भी दिया गया है इन दोनों ही टीवीज के साथ आपको दो remote मिलते हैं एक Google Chromecast वाला और एक टीवी का original remote है टीवी के remote में आपको Netflix, Prime Video, YouTube, Music, Browser और direct applications खोलने की hotkeys मिल जाती है remote Bluetooth plus IR है और देखने में ये stylish है connectivity के भी इन टीवीज में multiple options दिये गए है इन में 4 HDMI ports और 2 USB ports के अलावा SPDIF port, AV port, headphone jack और Ethernet port भी दी गई है HDMI ports का HDCP version 2.2 है इन टीवीज में आपको 1 USB 3.0 port भी दी गई है इन टीवीज में HDMI EARC के साथ-साथ HDMI ARC और HDMI CC भी दी गई है इन टीवीज में artificial intelligence based 4K picture upscaling मिलती है दोनों टीवीज डूल band Wi-Fi के अलावा Bluetooth version 5.0 के साथ आते हैं कास्टिंग का feature भी इन टीवीज में दिया गया है टीवीज के साथ wall mount भी included है आप इन टीवीज को wall mount कराने के अलावा टीबल टॉप या फिर किसी island पर भी place कर सकते हैं ऐसे भी View Masterpiece TV अपने release के time से ही शांदार picture quality के चलते best seller बना हुआ है और ये अच्छी बात है कि company ने इसी सीरीज की giant screens भी launch की है company ने मुंबई में इन टीवीज को हाल में ही launch किया था और मुझे इन टीवीज के साथ काफी time spend करने का मौका मिला different contents play करके मैंने इने अच्छे से टेस्ट किया दोनों ही टीवीज की picture quality बहुत बढ़िया है जो higher brands के टीवीज को भी अच्छा competition दे सकती है टीवी के colors vibrant है जो इन टीवीज की अच्छी brightness के चलते bright और खिले हुए नजर आते हैं IPS panel के हिसाब से इन टीवीज में अच्छे खासे blacks भी देखने को मिल जाते हैं क्योंकि ये टीवीज काफी bright हैं इसलिए dark scenes में illuminated objects के around थोड़ी सी blooming दिखती है लेकिन बहुत bright fall TVs में इतनी blooming normal होती है Sony X90K में भी आपको dark scenes में blooming दिखती है लेकिन फिर भी वो excellent TV है 98 inches TV में 100% anti glare screen दी गई है इसलिए launch venue में TV पर पड़ती spotlight के बीच भी वो बहुत ही बढ़िया performance दे रहा था बिना किसी reflection के 100% anti glare screen होने की वज़ा से 98 inches TV में blacks और ज्यादा deep दिखते हैं TV की overall picture quality बहुत light में भी काफी बढ़िया दिखती है TV पे reflection का कोई भी issue नजर नहीं आता है TV का viewing angle काफी अच्छा है साइड से देखने पे भी कोई खास color distortion नहीं होता है audio की बात की जाए तो वो भी काफी loud और clear है इतनी भीर भाड में 40% volume पे भी audio clearly audible थी और 90% पे तो बहुत ज्यादा loud हो रही थी जिसकी वज़ा से मुझे volume को low करना पड़ा इस 98 inches TV को room में लगा कर एक complete home cinema setup create किया जा सकता है अब आप में से कई लोग ये कहेंगे कि प्रोजेक्टर से इससे कम पैसों में भी cinema setup तयार किया जा सकता है तो ये सच है लेकिन वो एक cumbersome process होता है जिसमें प्रोजेक्टर को ceiling से mount करना होता है और साथ ही साथ बाइस चुपाने का hassle भी involved होता है और फिर कोई भी प्रोजेक्टर thousand nits TV जितना bright नहीं होता है और OTT contents को optimum quality में देखने के लिए high brightness must होती है इसके अलावा आप इस TV को sunlit room में भी place करके बहुत बढ़िया picture quality पा सकते हैं जबकि प्रोजेक्टर के optimal performance के लिए complete darkness एक pre requirement होता है और सबसे बड़ी बात यह है कि आप प्रोजेक्टर को लगातार long hours तक use नहीं कर सकते हैं इससे वो जल्दी खराब हो जाएगा जबकि टीवी पे आप लगातार contents देख सकते हैं वेब सेरीज इतनी addictive होती हैं कि उन्हें बीच में छोड़ कर उठने का मन ही नहीं करता है प्रोजेक्टर को बीच बीच में आधे एक घंटे के लिए बंद करके cool करने का process भी annoying होता है especially तब जब आप किसी content से glued होकर उसे enjoy कर रहे हो basically प्रोजेक्टर मुवीज या short content के लिए ही होता है OTT contents के लिए TV ही appropriate होता है और thousand nits brightness के साथ ये TV OTT contents को बहुत बढ़िया quality में play करता है इसके अलावा इन TVs में HDMI EARC के साथ Dolby Atmos भी दिया गया है आप चाहें तो इन TVs को किसी Dolby Atmos home theater system से भी connect कर सकते हैं उससे आपको बढ़िया surround sound experience भी मिल जाएगा इन TVs में dual UI का access दिया गया है आप दोनों UI के भी switch over भी कर सकते हैं OTT contents और movies दोनों के लिए ही ये TVs बहुत बढ़िया options है gaming के लिए भी इनमें सारे necessary features दिये गया है आप चाहें तो इन्हें अपने PlayStation से connect करके giant screen पे बहुत अच्छे से gaming enjoy कर सकते हैं ये TVs एक status symbol होने के साथ entertainment को भी epitomize करते हैं बस अफसोस की बात ये है कि ये TVs common man की reach के beyond है हाला कि अगर बारी की से देखा जाए तो इनका price, इनके performance और giant size को ध्यान में रखते हुए fully justified है क्योंकि कोई भी 85-inch TV अभी फिलाल 3 lakh में नहीं मिल रहा है और नहीं इस समय कोई 100-inch के आसपास का TV 6 lakhs में available है और अभी as a launch of a company in TVs के साथ 3 साल की warranty भी दे रही है अगर आप Sony का कोई full array local dimming वाला 85-inch TV भी लेते हैं तो वो कम से कम 5 lakhs के उपर आता है और उस पे सिर्फ एक साल की warranty ही मिलती है extended warranty Sony की बहुत महँगी होती है जिसको सुनकर ही होश उट जाते हैं और जहां तक 100-inch के आसपास के TVs की बात है उनका प्राइस 10 lakh के उपर जाता है तो अगर आप 85 या फिर 100-inch TV लेने की सोच रहे थे तो वीउ के ये masterpieces आपके लिए कम प्राइस में बड़ी options है क्योंकि बिना picture quality और audio से compromise किये हुए भी आप Sony, Samsung और LG के in size के TVs के मुकाबले इने कम प्राइस में खरीज सकते हैं इन TVs की purchase links description में है अगर आप इने खरीदना चाहते हैं तो description चेक कर सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अब मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए take care and stay safe